बेबलेट के ऊपर एक multiverse series जिसका बेबलेट fans बे सबरी से बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं ये चीज एक सपने जैसा है बेबलेट original series, बेबलेट metal series and बेबलेट burst series के सारे bladers एक साथ आपस में मिलेंगे और आपस में battle करेंगे आपस में बाते करेंगे ये देखना एक सपने की तरह है और present में सारे बेवलेट के fans यही चाते हैं कि बेवलेट का multiverse officially confirm हो जाए बेवलेट burst के end होने के बाद बेवलेट burst के last कुछ package से एक card मिला था जिस card में कोई date लिखा हुआ था और वो date था बेवलेट के नए generation को लेके जहांपे 21 March को include किया गया था इस date में हमें बेवलेट से related कुछ नया देखने को मिलने वाला है या तो होगा वो generation 4 या फिर multiverse अब multiverse इसी लिए क्यूंकि बहुत दिनों से इसके fans demand करते जा रहे है और writers भी ये सुन रहे हैं कि उनको multiverse चाहिए उनके fans को multiverse चाहिए लेकिन बेवलेट मेटल के writer ट्विटल पे एक दिन इस multiverse के बारे में बात किये थे ये चीज होना impossible है multiverse अगर सुरू करे भी वो तो इसके उपर काम करने में बहुत दिन लगेंगे और इसके उपर जो खर्चा लगेगा उतना खर्चा तो टकारा टॉमी करने नहीं वाला मेरे experience के उपर से मैं बता रहा हूँ ऐसा कहा था बेवलेड मेटल के writer ने लेकिन उस card में जो हमको एक glyph lightning देखने को मिला था इसके बाद भी उस announcement से लेकर एक trailer हमको दिखाया गया टकारा टॉमी चैनल के जरीए जिसमें सारे पुराने generation कब-कब release हुए थे उसके date एंड साल हमको दिखाये गए थे उसके साथ साथ एक watch और थोरा सा और भी glyph lightning हमको देखने को मिला था तो अगर आपको नहीं पता कि ये glyph lightning क्या होती है तो glyph lightning से लोग ऐसा judge कर रहे हैं कि multiverse आने वाला है और टकारा टॉमी हमको यही hint देते जा रहे हैं कि हाँ वो multiverse लाने वाले हैं लेकिन क्या वो सच में multiverse लाने वाले है या फिर वो हमारा काट रहे है अगर आप spider man के फैन हो तो आपको पता ही होगा spider man across the spider verse के trailer में बहुत जगा glyph lightning है जो glyph lightning multiverse को target करता है तो बेबलेट company टकारा टॉमी भी उनके trailer में ऐसे glyph lightning का इस्तमाल कर रहे है हमारा काटने के लिए आया फिर सच में सच में वो multiverse लाने वाले है ये दिखाने के लिए तो इसमें अगर हम deeply सोचने जाएं तो चीजे और भी complex होते हमको दिखाई दे रही है एंड जस्ट अभी कुछी दिनों पहले बेबलेट generation 4 से related एक leak निकल के आया जिसमें बेबलेट generation 4 में जो main character होगा उसका नाम reveal कर दिया गया ये सुनने के बाद बहुत सारे ब्लेडर्स के मन में एक disappointment आ गया इतने दिनों से कि वो multiverse के लिए इंतजार कर रहे थे और जो टकरा टॉमी multiverse का जो glitches हम को दिखाते जा रहे थे क्या वो आगे जाके सच नहीं होगा या generation 4 ही आएगा नए characters आएगे क्या generation 4 में अच्छा storyline मिलेगा या फिर वही burst के जैसी घिसी पीटी storyline मिलेगी burst dv जैसी क्या होगा बेबलेट का future ये सब सबाल बेबलेट फैंस के मन में इस time बहुत ही जादा घूम रही है बेबलेट जनरेशन 4 में जो नया main character होने वाला है उसका नाम भी reveal जो कर दिया गया है उसका नाम है कोमा नितो रियू अब मैंने इस नाम में एक hidden detail ढूना है आप सभी लोगों को लगेगा कि ये एक normal सा नाम है जो नया main character का होने वाला है नया main character का लेकिन नहीं अगर आप इसमें भी detail निकलने जाए तो आपको ये detail दिखेगा इस नाम के last में जो sir name में आपको एक Ryu दिखेगा Ryu word RYU अब Japanese में Ryu का मतलब होता है dragon जैसे कि रायूगा का भी नाम में RYU से शुरुआत होता था इसके भी नाम के last में RYU है तो क्या इसको भी dragon बेवलेड मिलेगा क्या ये भी dragon बेवलेड का user होगा खैर ये तो हमको नहीं पता है और ये एक theory है जो मैंने बनाई है इसके पास dragon बेवलेड हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है मेरी बात पर पूरा मत जाओ मुझे जो लगा कि ऐसा हो सकता है तो मैंने आपको बोल दिया अब वो आपको कितना सज लग रहा है ये आप मुझे comment section में ज़रूर बता देना लेकिन क्या यही आएगा multiverse नहीं आएगा क्या इतना जादा disappointment मिलेगा हम सबको तो रुको यार मेरा इसकी उपर भी एक theory है क्योंकि ठकाट हम इतने दिनों से हमको multiverse के glitches दिखाते जा रहे है तो मुझे ऐसा लगता है कि generation 4 multiverse को explore करेगा मतलब generation 4 का कोई ऐसा तो character होगा like ये character main character जो की अपने adventures में multiverse को explore करेगा इसके पास कोई ऐसा power हमको देखने को मिलेगा कोई या फिर ऐसा एक source storyline से हमको देखने को मिलेगा कि ये बंदा अकेला multiverse में travel कर सकता है multiverse को explore कर सकता है वहाँ जाके ये दूसरे blader से मिलेगा like generation 1 के Tyson Kai से या फिर generation 2 जिंगा रायूगा वगेरा से मिल सकता है देखो मुझे पता है कि मैं बहुती बड़ी बात कर रहा हूँ लेकिन हाँ मुझे लगा कि ऐसा हो सकता है भाई सुनने में तो ये चीज अच्छी है ना अगर ये सच में हो गया तो आप सोचो कितना मजा आएगा भले हमको रायूगार काई को एक साथ लटते हुए ना देखे लेकिन ये भी तो बड़िया है ना तो यार बस इस वीडियो को मैं और लंबा नहीं कीचना चाहता मैं जितना आपको थियोरिस देते जाओंगा आपका मन और चाहेगा कि हाँ भाई सच में मल्टिवर्स आने वाला है सच में मल्टिवर्स आने वाला है तो देखो अपने मन में मल्टिवर्स का उमीद मत रखो अगर उमीद नहीं रखोगे तब अगर हमको मल्टिवर्स देखने को मिल गया तो भई बहुत बड़ा सर्प्राइज होगा वो और अगर उमीद रखोगे और मल्टिवर्स देखने को नहीं मिला तो बहुत जादा डिसा पॉइंट होगे तो ठीक है गाईज यही खैना ता मुझको आज इस वीडियो में मैं चलता हूँ आप अपने उपिनियन्स कॉमेंट सेक्स में मुझे जरूर बताना और इस चैनल को सस्क्राइब जरूर कर देना कि हमको जल्द ही 30 के सस्क्राइबास तक पहुंचने है तो तब तक के लिए मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में